महराष्ट में अकोला के डापकी रोड थाना अंतरगत आने वाले ग्राम अमानत पूर तकोडा परीसर में एक सौ रुपए के नकली नोटों को चलन में लाने के आरोप में डापकी रोड पुलिस ने दो यूगों को हिरासत में लेते हुए उनके पास से एक सौ के बाइस उने का अहसास हुआ तो गाउवालों को बिलाकर तुरंत उनका पीछा किया और उन्हें गाउं से कुछ ही दूरी पर उनकी दुपहिया बाहन के साथ पकड़ लिया गया दोनों यूगों की तलाशी के दौरान उनके पास से एक सौ रुपए के बाइस नए नोट बरामद इस पूरे मामले की तह तक जाने के प्रयास कर रहे हैं